नमस्कार, मैं SURAJ SINGH स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। एंड आज के इस वीडियो में हम OP360 webinar के रिगार्डिंग डिस्कस करने वाले हैं। ऐसा ने कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को 15 अगस्त इंडिपेंडेंस डे मीन्स स्वतंत्रता दिवस की बहुत सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूं। इस डे को आप सभी लोग अच्छे से सेलिब्रेट कीजिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि आज के दिन क्या हुआ था। बट अगर हम बात करें रियल फ्रीडम की, जिसमें टाइम फ्रीडम भी आता है, मनी फ्रीडम भी आता है, जिसके लिए हम लोग आज भी लड़ रहे हैं, जिसका सोल्यूशन है onpassive. जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी को अच्छे से पता है कि onpassive हमें टोटल फ्रीडम प्रोवाइड करने वाला है, टोटल सोल्यूशन प्रोवाइड करने वाला है, money freedom with time freedom, जिसके लिए onpassive यहाँ पर लगातार काम कर रहा है। तो अगर हम Ash sir की बात करें तो Ash sir OP360 webinar में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे थे। और ऐसा तभी होता है फ्रेंड्स जब आपको सारी चीज़ें अच्छे से पता हो, जब सभी चीज़ें आपके कंट्रोल में हो, आपका गोल क्लियर हो, आपका विज़न क्लियर हो और गोल को कैसे अचीव करना है, वहाँ तक कैसे पहुँचना है, ये सभी चीज़ें आपको अच्छे से पता हो, क्या करना है, कैसे करना है। जब सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता होती है और आप डाउन से अप की तरफ जा रहे होते हैं तो आप अंदर से काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं। और इसी प्रकार से हम सभी लोग onpassive को लेकर काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं। इसलिए ऐसा चाहते हैं कि हमारी जर्नी के नेक्स्ट फेज़ के लिए हम सभी लोग रेडी हो जाएं एंड जल्द ही यह हमारे लिए और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। We are going up not down. जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी को अच्छे से पता है, सबसे अच्छी बात यह है कि हम सभी लोग पहले से ही नेक्स्ट फेज़ के लिए काफ़ी अच्छे से रेडी हैं और इसके लिए मुझे थोड़ा और समय चाहिए। ऐसा ने कहा कि इसके लिए मुझे थोड़ा और समय चाहिए, शायद नेक्स्ट वीक में हमें नेक्स्ट फेज़ की रिगार्डिंग कुछ और भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ऐसे हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, क्योंकि onpassive में जो इंटरनली कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हुआ था उसको ठीक करते हुए हम नेक्स्ट फेज़ की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। तो अब हम ये उम्मीद कर सकते हैं फ्रेंड्स कि नेक्स्ट वीक से हमें कुछ अच्छे अपडेट्स रिगार्डिंग नेक्स्ट फेज़ हमें मिलना स्टार्ट हो सकता है, यानी कि नेक्स्ट फेज़ के रिगार्डिंग नेक्स्ट वीक से हमें कुछ अच्छे अपडेट्स मिलना स्टार्ट हो सकता है। फ्रेंड्स, करंट फेज में हम सभी जानते हैं कि हमने बहुत से अप्स एंड डाउन देखे हैं, मतलब उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन बड़ी बात यह है कि हमने हार नहीं मानी है फ्रेंड्स, हमने अपने विज़न को चेंज नहीं किया है। आज भी हमारा विज़न वही है, यानी कि जो हमारा विज़न है आप सभी को अच्छे से पता है, आज भी हमारा विज़न वही है जिसके लिए हम लगातार काम कर रहे हैं। नो डाउट हम यहाँ पर कुछ एरियाज़ में फेल हुए हैं, क्योंकि onpassive टीम में कुछ रॉन्ग पीपल जिन्हें हम करप्ट पीपल भी बोल सकते हैं जो onpassive में शामिल हो गए, मतलब onpassive में कुछ बैड एप्पल्स भी आ गए जिनकी वजह से बहुत सारे चैलेंजेस का सामना हमें करना पड़ा है फ्रेंड्स, जिनके वजह से टाइम एंड कुछ और भी चीज़ों का नुकसान हुआ है, क्योंकि जिन लोगों पर विश्वास करके हमने जिम्मेदारियां सौंपी थी वो अपनी जिम्मेदारियों पर खरे नहीं उतर पाए, तो हमने उन पर विश्वास करके गलती की है और हम यह भी कह सकते हैं कि इस एरिया में हम फेल हुए हैं। तो इस एरिया में रॉन्ग पीपल आ गए, क्योंकि स्टार्टिंग में हम अपने लॉन्ग विज़न को लेकर काफ़ी ज़्यादा बिजी थे। लेकिन आप सभी को अच्छे से पता है फ्रेंड्स कि सक्सेस पाने के लिए हर एक चीज़ पर ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। जहाँ पर हम पहुँचना चाहते हैं वहाँ पर पहुँचने के लिए राइट डायरेक्शन भी हमें पता होना चाहिए एंड राइट पीपल भी हमारे साथ होने चाहिए, क्योंकि रॉन्ग पीपल पर ट्रस्ट करने का रिजल्ट क्या होता है इसको आप सभी लोग काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं। और onpassive में रॉन्ग पीपल सिलेक्शन का इम्पैक्ट ये पड़ा कि हम जहां पर पहुंचना चाहते थे वहां पर अभी हम नहीं पहुंच पाए हैं, क्योंकि टाइम एंड क्वालिटी दोनों का नुकसान हुआ है। इसलिए बहुत सी चीज़ें डिले भी हुई हैं जिसको आप सभी लोग समझ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं फ्रेंड। तो इन सभी पॉइंट्स के रिगार्डिंग एज सर देख रहे हैं, सभी चीज़ों को फिक्स कर रहे हैं और सभी चैलेंजेस को फेस करते हुए लगातार आगे बढ़ रहे हैं, बिकॉज विनर्स नेवर क्विट। जी हाँ फ्रेंड्स, जो विनर होता है वो कभी भी हार नहीं मानता है। उसका जो फोकस होता है हमेशा उसके अपने विज़न पर होता है, अपने गोल पर होता है और अपने गोल को अचीव करने के लिए वो लगातार काम करते रहता है। हम नेक्स्ट फेज़ की तरफ काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट फेज़ की तरफ काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। हमें इतना ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि अगर onpassive में कुछ प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए डिफरेंट सॉल्यूशंस पर काम किया जाता है और यही ऐसर कर रहे हैं। भले ही कुछ प्रॉब्लम्स एंड चैलेंजेस को फेस करना पड़ा है, बट फिर भी बड़ी बात यह है कि एज सर आज भी हमारे लिए, हमारे ड्रीम के लिए, हमारे फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए लगातार काम कर रहे हैं फ्रेंड्स। ये बहुत बड़ी बात है। मतलब अगर आपको ये पता चले कि onpassive में इतने चैलेंजेस आए, इतने प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई, फिर भी इन सभी को फेस करते हुए, इनका सामना करते हुए एज सर हमारे लिए ही काम कर रहे हैं, तो आप एज सर की बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ करने वाले हैं, राइट। और सही समय आने पर जब राइट टाइम होता है तो एज सर सभी चीज़ें हमारे साथ बताते हैं। मतलब जो भी पब्लिकली शेयर करने लायक होता है, हमें बताने लायक होता है, उसके बारे में एज सर बताते भी हैं, चाहे वो हैदराबाद ऑफिस को लेकर हो, एम्प्लॉयज़ को लेकर हो, या फिर इंटरनली कुछ भी चीज़ें हैं, अगर वो बताने लायक है, हमारे साथ शेयर करने लायक है, तो उसके बारे में एज सर राइट टाइम आने पर ज़रूर बताते हैं। ऐसा नहीं कि हमसे कुछ छुपा के रखते हैं, राइट। और जैसा कि आप सभी को पता है फ्रेंड्स, एज सर ने भी कई बार इस पॉइंट को टच किया है कि एज सर अब खुद इंचार्ज हैं, सभी चीज़ें उनके कंट्रोल में है, उनके हाथों में है। तो करंट फेज में हमने जो अप्स एंड डाउन्स देखे हैं, जो चैलेंजेस हमने देखे हैं, जो प्रॉब्लम्स हमने देखे हैं, हमें यहाँ पर जानकारी मिली है, देखने को मिली है, तो आने वाले टाइम में इसके चांसेस कम हो जाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि जब सारी चीज़ें Ash sir के हाथों में है, उनके कंट्रोल में है, वो खुद इंचार्ज हैं, तो onpassive में जो भी होगा, जहां भी होगा, जब भी होगा, उन सभी के बारे में Ash sir को पता होगा, क्योंकि सभी चीज़ें Ash sir के कंट्रोल में होगी। तो अगर हमारे पास ऐसा लीडर है, अगर हमारे पास ऐसा सीईओ है, तो हमें किसी भी बात को लेकर चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। डिले कितना भी हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है, चैलेंजेस कितने भी आ रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, ये बिजनेस का पार्ट है, हमें यहाँ पर चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। onpassive में हमारा फ्यूचर ब्राइट है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके रिगार्डिंग मुझे आपसे बातें करनी थी। उम्मीद है कि ये सभी पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव ज़रूर लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।